Hello Friends, मैं भावना, बुंबाई लाइफ में लोग क्या कहेंगे की अगली सीरीज में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ लोग क्या कहेंगे की शुरूआत कहां से होती है आपने देखा होगा बचपन से ही ये बाते लोग क्या कहेंगे हमारे दिमाग में भरी जाती है ये लोग क्या कहेंगे वाला जहर जो है बचपन से हमारे दिमाग में घोला जाता है और हम इनी बातों को पूरे जीवन लेकर चलते हैं और पूरे जीवन इन बातों का हम पे असर रहता है आपने देखा होगा कि हमारी जीवन में इन बातों का इतना एफेक्ट पड़ता है कि हम उसे जब तक हम लोग बढ़ते हैं जिन लोगों ने अपनी लाइव लोग क्या कहेंगे के चक्कर में बरबाद कर ली अपने बच्चों के साथ ऐसा ना करें मैं आपको बता देती हूँ आपके साथ मेरे उम्र के नजाने कितने लोगों के साथ अलग तरह से कुछ हुआ होगा और आज के माब आप जो अपने बच्चों के साथ अलग तरह से कुछ कर रहे होंगे बट लोग क्या कहेंगे वाली सिच्वेशन जो है आज भी जिन्दा है और उस चीज को हम लोग फोकस कर रहे हैं मैं जानना चाहती हूँ आखिर क्यों हम लोग उस चीज को फोकस कर रहे हैं जब हम किसी क्या मिलने गए और वहां पे चले गए वहां पे हम लोग आराम से गए हमें लगा वाओ क्या शाम थी वाओ क्या दिन था आ गई वहां पर इंजॉय करके कोल्ड रिंग पी अच्छे से चोकलेट खाई बिस्कित खाया आराम से जूजूज पी आम मस्त खेले कूद लेते लोग क्या मुस्त जैसिक पूणर कि यहिक जिंस हम लोगों मिलने घुडेए थी शुरू होती थो क्या कdessAGने क्या लोग ने कुछ में पर कि नहीं हुआ कि नियुक्त के सबस्तरम नाया ज्ब्क्र हों कैसे थैट तूड रहे थे बिल्कुल आसे उच्छ भर्रइक परते कर रहे थे जैसे हम तो तुम्हें कुछ दिलाते ही नहीं है सोचो लोग क्या कहेंगे अब यह सिच्विशन बच्चे के दिमाग में आ गई उसको तो पता ही नहीं था कि उसको किस तरह की से बेव करना उसको तो लगा ठाना पीना बच्चों के साथ खेलना और चलना कू होगा यह यह यहां से शुरुआत हुई आगे नजाने और कितने चैप्टर्स आएंगे वह हम उसके उपर बात करते रहेंगे अगले अगले ब्लॉग्स में बच जनली मावाप अपने बच्चों के दिमाग में यहीं से शुरुआत करते हैं तो प्लीज आप अपने तो रहूं फिर में को डाट पड़ेगी लोग क्या कहेंगे और यह आंटी क्या बोलेगी अंकल क्या बोलेंगे तो इसलिए में को थोड़ा साफधान रहना है तो वो जो बच्चे एक नेचुरल बच्चपन में था वो नेचुरल नहीं है फिर वो एकदम conscious है लोग क्या कहे इसबार में को वो गलती नहीं कर रही है तो आप बच्चों के दिमाग में यह चीज़े सेट कर रहे हैं यह जहर बच्चों के दिमाग में घोल रहे है आगे आने वाले टाइम में STEP-2 STEP चलते रहेंगे और जो कि आप लोग करते भी यह तो मेरी रिक्वेस्ट है जो लोग अपने बच्चों के साथ इस तरह की हरकते कर रहे हैं उनको यह ऐसा ना रोक टोक करें यह लोग क्या कहेंगे वाली सीरियूज को बच्पन से उनकी दिमाग में ना भरे अगले स्टेप में हम फिर आएंगे एक नया कंपैरिजन लेके लोग क्या कहेंगे जिन लोगों के साथ भी बच्पन में ऐसी हरकत हुई है जिन लोगों की सच में उनकी पिटाई हुई है डाट पड़ी है कुछ भी हुआ है तो प्लीज कमेंट करके जुरूर बताएं और अगर आपको मेरा व्यडियो पसंद आया हो तो लाइक करें कमेंट करें शेयर करें थैंक यू रही मच बाइबाएं